हेलो फ्रेंड इस वीडियो के अंदर हम एप्रेल के सारे इंपॉर्टेंट इस एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग स्टोरी की हेल्थ से लंग करने वाले हैं वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि एंड मैं एंगे कुछ एक बिन उरीशा के दो बच्चों ने जिनको की ऑटिजम था इन दोनों को उटिजम था इन्होंने सोचा कि एक ब्लाइंड परसल को फूल बनाते हैं अब मैंने का स्टोरी की फर्स लाइन से आपको पता चलना चाहिए कि यह स्टोरी जो है वो एप्रेल की है तो यहां पर मैं पर फूल फॉल दिन एप्रेल तो इसलिए पता चलेगा कि यह जो स्टोरी है यह एप्रेल की स्टोरी है फर्स से पता चल जाएगा तो एक दिन उरीशा के दो बच्चे जिने आटिजम था उन्होंने एक ब्लाइंड परसन को फूल बनाने को सोचा जिससे की वो बिमार पढ परने के बाद उसे पांच के वेस्केटточ जिसमें की सेवनल हेल्टी न्यूठ्रेंट्स से आपको पताओका सेवनल न्यूठ्रेंट होते हैं कर्भो spill अध्रेंट बेत उसकी मिनरल वाटर रफिज तो सेवन हेल्दू नीवार ने करने के लिए ले लें कि आपके लेंडर के तीरवे दिन वह ठीक ओके जलिया वाला भाग घुमने गया और बहूर ब्योश हो पर एक्जाम के लिए उसने तेइस-चौविस बुक्स भी पड़ी थी पंचायत पर उस 26 साल के इंटेलिजेंट लड़के को टीक है 26 साल के इंटेलिजेंट लड़के को एक्जाम से पहले 25 मच्चरों ने काट लिया तो भई उसने 28 दिनों तक अपनी हेल्थ की सेफटी के लिए वर्क फ्रों होम कर लिया ठीक है यह आपकी कहानी होगी खतम अब देखते हैं कौन से कौन से डेज हमारे कवर हुए एक दिन उरीशा के तो एक को रहेगा एक अप्रेल को उरीशा डे दो बच्चे जिने की ऑटिजम था तो दो एप्रेल को वर्ड ऑटिजम अवेर्नेस डे उन्होंने एक ब्लाइंड बच्चे को फूल बनाने का सोचा तो फूल से पता चल रहा है एप्रेल फूल इससे आपको याद रहेगा कि सूरी एप्रेल की है यह सारे डेज एप्रेल में आते हैं उरीशा डे ऑटिजम वर्ड ऑटिजम अवेर्नेस डे एक ब्लाइंड बच्चे को फूल बनाने का सोचा तो एप्रेल का फिर्स वीक होता उसे पांच मेरी गोल्ड तो पांच को आता है नैशनल मेरी टाइम डे मैरी गोल्ड को मैंने यहां पर लिंक किया है तो पांच को आता है मेरी टाइम डे जिसमें की सेवन हेल्दी न्यूट्रेंट्स थे वह खिलाए गए तो सेवन को वर्ड हेल्थ डे सेवन हेल्दी दस होमियोपैथी की गोली भी खिलाई गई दस होमियोपैथी की गोली तो दस को आ गया वर्ड होमियोपैथी दे तेरवे दिन वो ठीक हो गया तो वो भई जलिया वाला बाग गया और वहाँ पर जाके बेहोश हो गया तो थरटीन इंद को आता है जलिया वाला बाग में सेकर्डें आफ होश हो गया वह तो फिर भई उससे इटारा किलोमेटर दूर हरीटेज होस्पिटल में एडमिट कर आया था ठीक है तो यहां पर मैंने होस्पिटल का नाम हरीटेज इसलिए दिया है कि 18 किलोमेटर दूर बिच्ट से से याद रहे जाएगा 18 किलोमेटर दूर हरिटेज अस्पिटर टो 18 वोथा वर्ल हरिटेजस डे और वहाँ पर जाके क्या पता लगा क्यूंसे तो 17 दिन से हीवोफिलिया था तो 17 बिडिके सतरा दिन से हीवोफिलिया था कि लड़के का 21st April को 21st को सिविल का एक्जाम था तो आप याद रखेंगे यहां से कि 21 को नैशनल सिविल सर्विस डे इस वेरी इंपोर्टेंट इग्जाम एक्जाम पूछा भी जाता है एनिवें 21 को होता है नैशनल सिविल सर्विस डे क्योंकि उस लड़के का 21 को सिविल का एक्जाम था और सेंटर पड़ा था बाईस एर्थ स्ट्रीट पर तो यह अड्रेस में इसलिए असा लिखा है बाईस एर्थ स्ट्रीट ताक्कि आपको यह इखट्टा याद रहे कि 22 को वर्ड अर्थ डेव कि एक्जाम के लिए उसने 23 24 बुक्स पड़ी थी पंचायत पर यह इस चौबिस बुक्स तो थेईज को आगया बुक और कॉपीराइट डे और 24 को आगया पंचायती राज़़ए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक अर्टी और 24 में से एक तो हो गया आपका व लेकिन 26 साल के intelligent बच्चे को 26 को आ गया वर्ल्ड Intellectual Property Day कि उसको एग्जायम से पहले 25 मश्रों ने काट लिया तो 25 और मच्छर व्ल्र ने क्या कर दिया उसको malaria कर दिया कि 25 को आदा है वर्ल्ल मरे malaria डे है है जब को मढगत लिया तो सोचा मैं घर पर ही सफटी के लिए ह optic टैस तक उसने हपनी है कि सेफटी के लिए तो वर्लड देफोर सेफटी एंड है याथ एट वर्क 28 दिन तक उसने अपनी हथ की सेफटी के लिए वर्क फ्रोंज वह ले लिया व्लाक्त यहां पेiden से कनेक्स हो गए यू मस्ट भी लर्निंग नाओ की 28 से एप्रिल को आता है वर्ल डेवर सेफ्टी एंड सेफ्टी एंड हेल्थट वर्क लेट उस टेस्ट और नॉलिज नाओ वही चार एमसी क्यूज में से आप एक उप्षन तो सही पहचाने लोगे इतनी स्टोरी को सुनकर तो लेट उस सी वाट इस सेलिब्रेटिड ओन एप्रिल फर्स इन उरिसा उरिसा में एप्रिल फर्स को क्या होता है तो अपने पढ़ा उरिसा डे ठीक है इसका अंतर है सी यह देखो उरिसा डे फर्स एप्रिल को एक दिन उरिसा के दो बच्चे जिनको ऑटिसम था दो बच्चे जिनको ऑटिसम था उन्होंने एक ब्लाइंड बच्चे को ब्लाइंड ठीक है प्रिवेंशन ओफ ब्लाइंड वीक दिस राइट आंसर अब उस बच्चे को एप्रिल फूल बनाके जब उसकी तवियत खराब हो गई तो उसको पांच क्या खिलाए गए पांच मैरी गोल्ड के बिस्किट खिलाए गए और इससे हमने क्या करेक्ट किया था वर्ल्ड मैरी टाइम डे आंसर इस सी एप्रिल सेवन पांच मैरी गोल्ड के बिस्किट जिसमें की सेवन हेल्दी नूट्रेंट से एप्रिल एप्रिल टेन पांच मैरी गोल्ड के बिस्किट के साथ उसको दस होमेपैथी की गोली भी खिलाएगी ठीक है तो वर्ल दस होमेपैथी की गोली याद रही गी अगर तो आप एंजी के अंदर से आप टैंद वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट करोगे ठीक है अगर आपको एप्रिल ना भी याद रहे तो वट इस रिमेंबर्ड ओन एप्रेल 13 जब दस होमेपैथी की गोली खिलाई गई उसको तो भाई वो थर्टीन को जलिया वाला भाग घूमने गया था तो आंसर है बी एप्रेल 18 जलिया वाला भाग में वो भी होशो के गिर गया तो 18 किलो मिटर दूर कौन सा हॉस्पिटल था है रिटेज हॉस्पिटल और हॉस्पिटल में पता चला कि 17 एप्रेल हॉस्पिटल में पता चला कि उसे तो 17 दिन तक सारी 17 दिन से हीमोफिलिय था तो इंट्रेशनल हीमोफिलिय डे 17 को एप्रेल 21 विज एडिनिस्टेटिव् सेक्टर इस ओनरड उस लड़के का 21 दारिक को धा है उसका था 21 को सिविल सर्विस का एक्जैम तो नैशनल इसलिएस दे ऐप्रेल 22 इख्जैम का सेंटर का पढ़ा था एक्जैम था सिविल सर्विस दे और उसका सेंटर पढ़ा था 22nd Earth Street पर तो यह हो गया वर्ड अर्थ डे वर्ट इसको मेमरेटीड ओन एप्रेल 23rd इक्जाम के लिए वो 23, 24 बुक्स पढ़कर गया था पंचायती राजपर तो 23, 24 बुक्स इसमें से 23 को आता है वर्ड बुक एंड कॉपिराइट डे ठीक है वैसे देखो यहाँ पर ऑप्शन में मैंने इंट्रेश्चल बुक्डे भी डाला है तो इससे कंफ्यूज नहीं होना है वीडियो को आप दुबारा से देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा कि वर्ड बुक्स पढ़कर ठीक है दो तीन बार देखो गए तो पूरी स्टोरी आपको बहुत अच्छे से लान हो जाएगी तो इसका आंसर है सी एप्रेल 24 तेइस चौबिस बुक्स पढ़ी ठीक है तो तो तेइस को तो बुक्डे हो गया किस पर पढ़ी थी वो बुक्स उसने तो उसने पढ़ी थी पंचायत पर तो पंचायत से question यहाँ पर यह है which level of governance is highlighted तो पंचायत इस local self-government तो answer है local self-government यह देखो एक बार slide देख सकते हो 24 तो था नैशनल पंचायती राज़डे राइट 23 चौबिस बुक्स पढ़ी next question 25 से हमने क्या connect किया था उसको 25 मच्छरों ने काट लिया था ठीक है तो उसको malaria ना हो जाय था कि इसलिए उसने work from home ले लिया अपनी कि सेफटी के लिए तो 25 को था मलेरिया डे आंसर इस बी अपरेट 26 उस 26 साल के intelligent बच्चे को ठीक है वहीं सिविल सर्विस इसका exam है तो प्रिपेर करके दे रहा होगा तो इसका मतलब intelligent ही होगा तो that means 26 साल के intelligent बच्चे को तो 26 साल का intelligent बच्चा हो गया option नंबर सी वर्ड इंट्लेक्ट्ट्वल प्रॉपपटी डे 26 को अटाइस दिन तक वर्ट फ्रॉम हों किया अपनी है की सेफटी के लिए और थाइस दिन तक वर्ट फ्रॉम हों किया वर्ट रॉम होम तो 28 को आ गया दिस ओफियो नंबर सी वर्ड एफ़र सेफटी एंड हैज एट वर्क आई होप सारे डेज आपको चैसे याद हो गए होंगे आगे और भी बहुत इंट्रस्टिंग स्टोरीज है तो पूरे डिसेंबर तक स्टोरीज आप इस सीरीज से लर्न कर सकते हो थैंक यू पर फॉल्विंग मैं चैनल जिस्क्राक इट थैंक यू पर वाचिंग